जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आपका अपना परिवार Raghu Classes Prayagraj में। साथियों, आज हम लाभ हानि से कुछ महत्वपूर्ण दस क्वेश्चन लाए हैं जो कि परीक्षा की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि बार बार आपकी परीक्षाओं में कहीं ना कहीं ये प्रश्न आपको देखने को ज़रूर मिला होगा। तो दसों प्रश्न जो है मिक्स टाइप के हैं, कहने का मतलब जितने भी टाइप हम लोग कर चुके हैं उनमें से एक एक प्रश्न सारे टाइप से है, तो आप लोग का रिवीजन भी हो जाएगा और साथ ही साथ आप आप लोग इस प्रश्न से एक बार रूबरू हो जाएंगे। तो प्रश्न आपकी स्क्रीन पर होगा। हालांकि आप लोग पहले भी सारी चीज़ें पढ़ चुके हैं, तो प्रश्न को आप लोग खुद से भी कर लेंगे, तो वीडियो को पॉज करके आप लोग प्रश्न को हल कर सकते हैं, या नहीं करना चाहते हैं तो मेरे साथ देखिए कि इस तरह के प्रश्नों के साथ हम लोग कैसा व्यवहार करते हैं। तो प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, देखिए क्या कह रहा है। एक आदमी अपने सामान को तीस प्रतिशत लाभ पर बेचता है। यदि वह इसे छः सौ रुपये कम से खरीदता है और छः सौ रुपये कम में बेचता है तो उसे दस परसेंट का लाभ हो जाता है। तो वस्तु का आरंभिक मूल्य क्या है, आरंभिक क्रय मूल्य ज्ञात करें। आपके ऑप्शंस हैं ए बराबर चौबीस सौ, बी बराबर छत्तीस सौ, सी बराबर बारह सौ और डी बराबर इनमें से कोई नहीं। तो बहुत ही शानदार प्रश्न है साथियों, तो शानदार तरीके से आप लोग हल करने का इसे प्रयास भी करिएगा। हालांकि ये चीज़ें हमने पहले सारी चीज़ें आपसे सब बता रख, सारी चीज़ें आपको मैं हमने पहले ही बता रखा है। तो देखते हैं कि कैसे सॉल्व करेंगे इस तरीके के प्रश्न को। कह रहा है कि आदमी पहले कितने प्रतिशत लाभ पर बेचता है, तीस प्रतिशत लाभ पर। तीस प्रतिशत लाभ का मतलब क्या हुआ, मान लेते हैं क्या लाभ बराबर तीस प्रतिशत। क्या है तीस प्रतिशत। तीस प्रतिशत को अगर हम भिन्न में तोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा आपका, तीस बटे हो जाएगा सौ हो जाएगा, मतलब कहने का मतलब तीन बटे क्या हो जाएगा आपका दस हो जाएगा। इस तीन बटे दस के से क्या तात्पर्य है, तो हमने पहले भी चर्चा कर रखा है, आप चाहे प्रतिशत की बात कर लीजिए चाहे लाभ हानि सब में चर्चा कर रखा है कि हमारा जो हर होता है ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा होता है मूल परिणाम होता है, और ये क्या होता है, ये होता है प्रतिशत परिणाम। क्या होता है प्रतिशत परिणाम। तो इसका प्रतिशत, इसका मतलब क्या होता है, इसके मतलब ये निकला कि यदि वस्तु का क्रय मूल्य दस रहा होगा, मान लेते हैं सीपी कास्ट प्राइस दस रहा होगा, तो बेचा कितने में होगा, तेरह यूनिट में। क्या है तेरह यूनिट में, सीपी अपान एसपी। क्या है सीपी अनुपात एसपी, दस, दस में रहा होगा तो तेरह यूनिट में बेचा होगा। तो हम लोग मान लेते हैं कि क्या है कास्ट प्राइस, हाँ माना लेते, मान लेते हैं, माना जो है सीपी कितना मान लेते हैं, दस एक्स मान लेते हैं, तो आपका से एस पर ये सेल प्राइस कितना हो जाएगा, तेरह एक्स हो जाएगा। क्या हो जाएगा तेरह एक्स। फिर उसने क्या कहा है, प्रश्न में ही कहा है कि यदि वस्तु को छः सौ रुपये कम में खरीदता, कितना खरीदता वस्तु को, नया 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 सीपी, नया सीपी कितना है, वस्तु को छः सौ में कम खरीदता, यानी कि दस एक्स माइनस छः सौ। नया एसपी कितना हो जाएगा, नया एसपी की बात करेंगे, सेल प्राइस कितनी हो जाएगी, तेरह एक्स माइनस छः सौ, यानी कि छः सौ रुपये कम में खरीदता और छः सौ रुपये कम में बेचता, तो उसे कितना लाभ होता, उसे दस प्रतिशत का और लाभ हो जाता, यानी कि तीस परसेंट पहले लाभ था, दस परसेंट का और लाभ हो गया, तो उसे कितना लाभ हो गया, उसे चालीस परसेंट का लाभ हो गया। तो नया लाभ कितना हो गया आपका, नया लाभ आपका क्या हो जाएगा? चालीस प्रतिशत। क्या हो जाएगा? चालीस प्रतिशत। इस चालीस प्रतिशत से मतलब है चार बटे दस, चार बटे दस से मतलब है दो बटे पाँच, दो बटे पाँच से मतलब ये है कि यदि आपका वस्तु पाँच है, पाँच है, ये आपका सीपी हो जाएगा, ये आपका लाभ हो जाएगा, ये हो जाएगा लाभ। यदि वस्तु पाँच की है तो बेची कितनी में जाएगी? सात में बेची जाएगी। पाँच की है सात में बेची जाएगी, यानी कह कह सकते हैं एसपी और सीपी का जो अनुपात है पाँच अनुपात सात है। कितना? एसपी और सीपी का अनुपात क्या है? पाँच अनुपात सात। आप देखिए क्या कह रहा है, नया नया कास्ट प्राइस कितना है? दस एक्स माइनस छः सौ बटे नया जो सेल प्राइस कितना है? तेरह एक्स माइनस छः सौ। कितना है? तेरह एक्स माइनस छः सौ। नया सेल प्राइस बटे नया कास्ट प्राइस, अपन नया अनुपात अपन का क्या निकला है? पाँच पाँच बटे सात। क्या है? पाँच बटे सात। इसी को सॉल्व कर लेंगे, हमारा आंसर आपके सामने हो जाएगा। क्या करेंगे? सॉल्व करिए, सात से उधर जाएगा, अगर क्रॉस करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका? सद्दहमा सत्तर यक्स, क्या हो जाएगा? चलो क्या हो जाएगा आपका? सत्तर यक्स सद्दहमा सत्तर एक्स और छः सत छः सत्ते बयालीस, क्या हो जाएगा? माइनस बयालीस सौ बराबर। उसके बाद क्या हो जाएगा आपका? पाँच से करेंगे तेरह पच्चीस पैंसठ एक्स, पैंसठ एक्स हो जाएगा माइनस छप्पन तीस, क्या हो जाएगा? माइनस तीन हज़ार, क्या हो जाएगा? तीन हज़ार। यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं। अब सत्तर माइनस पैंसठ करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका? आ जाएगा इधर पाँच एक्स, ये जो बयालीस जाएगा इधर जाएगा तो प्लस बयालीस हो जाएगा, तीस में से बयालीस करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका? बारह सौ हो जाएगा। तो यक्स बराबर क्या हो जाएगा? पाँच दूनी दस, पाँच चौके बीस, यक्स बराबर दो सौ चालीस। देखिए यक्स बराबर दो सौ चालीस निकल। अब आपसे पूछा क्या है? आपसे आरंभिक क्रय मूल्य पूछा है। क्या है? आरंभिक क्रय मूल्य। तो हम लोग आरंभिक क्रय मूल्य कितना मान रखे हैं? हम लोग आरंभिक क्रय मूल्य दस यक्स मान रखे हैं। क्या है? तो आरंभिक जो आपका क्रय मूल्य हो जाएगा, आरंभिक क्रय मूल्य कितना है? हम लोग माने हैं दस यक्स, तो आपका क्या हो जाएगा? दस इंटू हो जाएगा दो सौ चालीस बराबर क्या हो जाएगा? चौबीस रुपये। क्या हो जाएगा? चौबीस रुपये। तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? चौबीस रुपये आपका आरंभिक क्रय मूल्य हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो आपका ए हो जाएगा एकदम करेक्ट हो जाएगा। तो जिसका जिसका भी आंसर चौबीस आया रहा होगा वो तो भाई बहुत सही है, यानी कि बहुत सही तरीके से सारी क्लासेस को अटेंड किया है। बाकी जो नहीं कर पाए थे वो लोग इससे सीख भी जाएं कि इस तरह के सवाल को हम लोग कैसे करते हैं। तो चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ, देखते हैं वो क्या कह रहा है। कह रहा है कि एक पुस्तक एक निश्चित धनराशि पर बेचने पर बीस प्रतिशत की हानि होती है। यदि उसे बारह रुपये में ज़्यादा बेचे तो इस पर तीस परसेंट का लाभ होता है। तो इस पुस्तक पर कितना लाभ होगा यदि उसे फोर पॉइंट एट रुपये ज़्यादा में बेचा जाए? आपके ऑप्शन हैं ए बराबर ना तो लाभ ही ना, ना तो लाभ ना तो हानि, बी बराबर आपका बीस परसेंट लाभ, सी बराबर दस परसेंट और डी बराबर आपका पच्चीस परसेंट। बहुत ही शानदार प्रश्न है, आप लोग शानदार तरीके से इसे करने का प्रयास करिएगा।
स्टेप बाय स्टेप प्रश्न जो कह रहा है आप वही, आपको वही करना है, आपको अलग से कुछ नहीं करना है। प्रश्न के अकॉर्डिंग चलेंगे, आपका आंसर अब अपने आप स्वतः ही आ जाएगा। तो देखते क्या कह रहा है कि एक पुस्तक एक निश्चित धनराशि पर बेचने पर 20 प्रतिशत की हानि होती है। यदि उसे बारह रुपये में ज़्यादा बेचे तो इस पर तीस प्रतिशत का लाभ होता है। तो इस पुस्तक पर कितना लाभ होगा? तो हमने बताया था कितना हानि है, बीस परसेंट हानि क्या है, माइनस बीस परसेंट। माइनस बीस परसेंट का मतलब क्या होगा, बीस परसेंट की हानि। कह रहा है कि बारह रुपये में ज़्यादा बेचा जाए, जब इसी इससे बारह रुपये ज़्यादा कर देते हैं तो उसे कितने परसेंट का लाभ हो जाता है, उसे तीस परसेंट का लाभ हो जाता है। कितना, प्लस तीस हो जाता है, कितना, प्लस तीस परसेंट का लाभ हो जाता है। अब हल करेंगे, बीस इधर जाएगा तो तीस बीस पचास परसेंट बराबर बारह, यदि पचास परसेंट बराबर बारह तो सौ प्रतिशत बराबर, चूँकि पचास परसेंट बराबर इसलिए सौ प्रतिशत बराबर क्या हो जाएगा आपका, बारह दूना चौबीस, क्या हो जाएगा चौबीस, यानी कि चौबीस रुपये जो आपका हो गया वस्तु का कास्ट प्राइस हो गया। आपसे लाभ पूछा है कितना, फोर पॉइंट एट रुपये में ज़्यादा बेचा जाए तो कितना लाभ होगा, ज़्यादा कितना बेचा रहा है, ज़्यादा फोर पॉइंट एट रुपये ज़्यादा में बेच रहा है, फोर पॉइंट एट जो, तो लाभ क्या हो जाएगा आपका, लाभ प्रतिशत क्या हो जाएगा, फोर पॉइंट एट रुपया लाभ, मतलब ज़्यादा में बेच रहा है तो वही उसका लाभ है। कितने पे ज़्यादा है, चौबीस रुपये पे, यानी कि चौबीस रुपये पे फोर पॉइंट एट ज़्यादा है तो सौ हो जाएगा। आराम से करेंगे तो ज़ीरो पॉइंट टू यानी कि बीस परसेंट लाभ क्या हो जाएगा, बीस परसेंट लाभ हो जाएगा आपका, जो यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो आपका बी हो जाएगा वो एकदम करेक्ट हो जाएगा। साथियों मैं उम्मीद कर रहा हूँ ये चीज़ें आपको आसानी से समझ में आई होंगी। ये चीज़ें हम पहले डिस्कस कर चुके हैं इसलिए ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे। इसी प्रकार का चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। कह रहा है कि यदि 524 में एक वस्तु को बेचने पर प्राप्त लाभ इसी वस्तु को चार सौ बावन रुपये में बेचने पर प्राप्त हानि के बराबर है तो वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात करिए। आपके ऑप्शन हैं ए बराबर चार सौ अस्सी, बी बराबर पाँच सौ, सी बराबर चार सौ अट्ठासी और डी बराबर चार सौ पचासी रुपये। तो इस तरह के प्रश्न भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, कुछ नहीं करना, आप लोग सॉल्व करने का प्रयास करिए। तो भाई साहब जिसका जिसका भी चार सौ अट्ठासी आंसर आ रहा है भाई साहब वो गजब का खेल गया है। बाकी जिसका चालान कट गया है ना वो लोग ध्यान दे, अभी सीरियस हो जाए, उनके अभी अभी उन्हें तैयारी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो देखते हैं कि किस तरह से इस तरह किस तरह से इस प्रश्न को हम लोग सॉल्व करते हैं। कह रहा है वस्तु का क्रय मूल्य हमसे पूछा तो हम लोग मान लेते हैं वस्तु का क्रय मूल्य क्या कहते हैं, माना वस्तु का वस्तु का क्रय मूल्य, क्रय मूल्य को कितना मान लिया, यक्स मान लिया। कह रहा है कि चार पाँच सौ चौबीस में वस्तु को बेचने पर जो लाभ होता है, तो हम लोग लाभ जानते हैं क्या होता है, लाभ बराबर हो जाएगा आपका विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य बराबर किसके हो जाएगा, कह रहा है कि चार सौ बावन में बेचने की हानि के बराबर हो जाएगा। तो हमने बताया था लाभ कब होता है, जब विक्रय मूल्य ज़्यादा होता है, हानि कब होती है, जब क्रय मूल्य ज़्यादा होता है। तो लाभ आपका विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य, इसलिए हानि क्या हो जाएगी आपकी क्रय मूल्य माइनस कितना, चार सौ बावन। यानी कि जब चार सौ बावन में बेचता है तो 524 में बेचता है तो जो लाभ होता है चार सौ बावन बेचने पर जो हानि होती है दोनों को, दोनों संख्यात्मक रूप से बराबर है। क्या है, संख्यात्मक रूप से बराबर है। इसी को सॉल्व करेंगे, यक्स इधर जाएगा टू एक्स हो जाएगा, टू एक्स ये इधर जाएगा, ये इधर जाएगा प्लस हो जाएगा, चार दो छः हो जाएगा और पाँच दो सात हो जाएगा, पाँच चार नौ सौ छिहत्तर। तो ये एक्स बराबर हो जाएगा आपका दो चौके आठ हो जाएगा, दो और सोलह, दो और सोलह, यानी कि चार सौ अट्ठासी रुपये आपका राइट आंसर हो जाएगा। कितना, चार सौ अट्ठासी रुपये आपका एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी जो हो जाएगा एकदम करेक्ट हो जाएगा। तो साथियों ये चीज़ें आपको समझ में आ रही हैं कि नहीं आ रही हैं, आप लोग कमेंट में बताने का भी थोड़ा सा कष्ट करेंगे तो हमको पता चलेगा कि आपको ये चीज़ें आसानी से समझ में आ रही हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न स्क्रीन पर है, कह रहा है कि यदि यदि क्रय मूल्य विक्रय मूल्य का 95% है तो प्रतिशत लाभ ज्ञात करें। इस, इस प्रश्न को भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं बहुत शानदार तरीके से। आपके ऑप्शन हैं ए बराबर फोर परसेंट, बी बराबर चार दशमलव सात पाँच परसेंट, सी बराबर पाँच परसेंट और डी बराबर पाँच दशमलव दो छः परसेंट। तो बहुत ही शानदार प्रश्न है, आप लोग को हल करने का भी प्रयास करें और आंसर देने का भी प्रयास करें। तो देखते हैं कैसे सॉल्व होगा ये प्रश्न। क्या होगा, कह रहा है कि क्रय मूल्य विक्रय मूल्य का पंचानवे परसेंट है। कुछ नहीं करना था साथियों इस प्रश्न में, जो क्रय मूल्य था कह रहा है कि विक्रय मूल्य का पंचानवे परसेंट है, विक्रय मूल्य का नाइन्टी फाइव परसेंट बराबर पंचानवे बटे सौ, यानी कि क्रय मूल्य बटे विक्रय मूल्य बराबर क्या हो जाएगा 95 बटे सौ, और तोड़ेंगे तो उन्नीस हो जाएगा, उन्नीस बटे बीस, यानी कि उन्नीस रुपये क्रय मूल्य, बीस रुपये आपका विक्रय मूल्य। तो आपसे क्या पूछा, लाभ प्रतिशत, तो लाभ आपसे प्रतिशत, तो लाभ प्रतिशत बराबर क्या हो जाता है आपका विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य, बीस माइनस उन्नीस बटे उन्नीस इंटू क्या हो जाएगा आपका सौ हो जाएगा। हल करेंगे तो सौ बटे उन्नीस होगा, यानी कि एक हो जाएगा आपका ये बटे उन्नीस, तो उन्नीस पंजे पंचानवे आपका कितना हो जाएगा, सही में आ रहा है उन्नीस सौ छिहत्तर, उन्नीस पंजे पंचानवे बचेगा पाँच, उन्नीस दूना अड़तीस बचेगा कितना बारह, एक सौ बीस हो जाएगा, उन्नीस छक्का एक सौ बारह, यानी कि पाँच दशमलव टू सिक्स परसेंट, यानी इतना आपका क्या हो जाएगा लाभ हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो आपका डी हो जाएगा साथियों, मेरे प्यारे साथियों, एकदम करेक्ट हो जाएगा।
तो भाई शानदार तरीके से आप लोग सॉल्व कर रहे होंगे, ये मैं आपसे उम्मीद कर सकता हूँ। तो इसी टाइप का एक प्रश्न और लेते हैं, कह रहा है कि चीनी की कीमत में 20 प्रतिशत की कटौती के बाद एक गृहिणी जो है दो सौ रुपये में छः किलोग्राम चीनी ज़्यादा खरीद लेती है। तो चीनी का वास्तविक मूल्य, वास्तविक क्रय मूल्य क्या होगा? क्या वास्तविक क्रय मूल्य क्या होगा? आपके ऑप्शन हैं ए बराबर दस रुपये प्रति किलोग्राम, बी बराबर आठ रुपये प्रति किलोग्राम, सी बराबर छः रुपये प्रति किलोग्राम और डी बराबर पाँच रुपये प्रति किलोग्राम। तो साथियों, इस सवाल को, इस तरी, इस टाइप के सवाल को हमने आपको तीन तरीके से हल करना बताया था। यदि आप नहीं देखे हैं तो पिछली क्लास में आप जाकर देख सकते हैं कि हमने कितने शानदार तरीके से इस टाइप के प्रश्नों का सॉल्व करने का तरीका हमने आपसे, आपको बता रखा है। तो देखते हैं कि कैसे सॉल्व होगा इस तरह के प्रश्न। देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है कि चीनी की कीमत में 20 प्रतिशत की कटौती के बाद क्या 20 प्रतिशत की कमी कर रही है। 20 प्रतिशत की कमी का मतलब समझ रहे हैं क्या है आपका? ये हो गया चीनी। चीनी की बात करें, चीनी में मान लेते क्या होता है, प्रतिशत कमी, किसमें, मूल्य में कमी हो रही कि खपत में कमी हो रही? तो कह रहे कि मूल्य में कमी, कीमत में कमी कितना है, 20 प्रतिशत। बीस प्रतिशत का मतलब माइनस बीस परसेंट मतलब होता है कमी। कमी का मतलब बीस परसेंट का करेंगे एक बटे पाँच, यानी कि अगर चीनी पहले पाँच रुपए में रही होगी तो आप कितने में हो गई, चार में हो गई। यानी क्या होगा यही आपका, इसको हम लोग पुराना अगर मान लेते हैं तो इसको क्या मान लेते हैं, नया मान लेते हैं। यानी कि चीनी पहले पाँच में रही होगी तब हो गई चार में। तो खपत जस्ट इसी का उल्टा मान लेते हैं, क्या खपत जो हो जाएगी, यदि वो पहले चार यूनिट यूज करता था, पाँच, पाँच रुपये, पाँच यूनिट में चार, पाँच रुपये में चार यूनिट अगर चीनी मिलती थी तो अब चार रुपये में कितने मिलेगी, पाँच मिलेगी। कितने, पाँच रुपये में चार मिलती है तो चार रुपये जब रेट है तो उसे पाँच किलोग्राम चीनी मिलेगी। कहने का मतलब ये है साथियों, यदि चीनी का मूल्य पहले पाँच रुपये प्रति किलोग्राम था तो उसे चार किलो चीनी मिलती थी दो चालीस रुपये में, अगर चार रुपये में था तो उसे अब कितना मिल रहा है, पाँच रुपये में। फिर क्या कह रहा है, फिर देखिए इसी में कह रहा है कि दो सौ चालीस रुपये में छः किलोग्राम चीनी ज़्यादा खरीद ले, चीनी की मात्रा कितना ज़्यादा मिला, छः किलोग्राम। तो यहाँ देख रहे हैं कितना यूनिट ज़्यादा मिल रहा है, यानी कि एक इकाई मिला है। क्या है, एक इकाई चीनी ज़्यादा मिल रही है। चार से पाँच और एक इकाई बराबर कितना दे दिया है, छः किलोग्राम। क्या दिया है, छः किलोग्राम। एक इकाई बराबर छः किलोग्राम। आपसे नया मूल्य पूछा है कि पुराना पूछा है, तो चीनी का वास्तविक क्रय मूल्य, तो वास्तविक क्रय मूल्य आपका पाँच है, यानी कि पहले कितना चीनी यूज करता था, एक इकाई बराबर छः किलोग्राम, चार इकाई बराबर हो जाएगा, तो चार इकाई बराबर क्या हो जाएगा, चौबीस किलोग्राम। क्या हो जाएगा, चौबीस किलोग्राम। यानी कि पहले उसे चौबीस किलोग्राम चीनी मिलती थी दो सौ चालीस रुपये में, यानी कि पहले रेट पाँच रुपये, जब पाँच इकाई रेट था तो आपको चौबीस किलोग्राम चीनी मिलती थी, तो पाँच इकाई बराबर दो सौ चालीस, यानी कि नया मूल्य जो हो जाएगा, नया मूल्य नहीं वास्तविक मूल्य, वास्तविक मूल्य कितना हो जाएगा? देखिए, चीनी का कुल रेट कितना है? दो सौ चालीस रुपये है। कितना ही उसे चीनी पहले मिलता था, इस रेट पे कितना मिलता था? उसे 24 किलोग्राम मिलता था। कितना? 24 किलोग्राम, तो 40 बट्टे यानी कि 10 रुपये प्रति किलोग्राम। क्या हो जाएगा? 10 रुपये प्रति किलोग्राम। यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। चीनी का जो वास्तविक मूल्य है वो आपका हो जाएगा 10 रुपये प्रति किलोग्राम। क्या हो जाएगा? 10 रुपये प्रति किलोग्राम। तो आपका ऑप्शन नंबर ए जो हो जाएगा एकदम करेक्ट हो जाएगा। तो चलें फिर अगले प्रश्न की तरफ देखते हैं, वो क्या कह रहा है या वो आपके साथ कैसा व्यवहार करना चाहता है। कह रहा है कि एक दुकानदार 25 मीटर कपड़ा 20 रुपए में खरीदता है और वह फिर 20 मीटर कपड़ा को 25 रुपए में बेचता है, तो लाभ या हानि प्रतिशत ज्ञात करें। आपके ऑप्शन हैं ए बराबर छप्पन सही एक बटे चार प्रतिशत का लाभ, बी बराबर छप्पन सही एक बटे चार परसेंट की हानि, जबकि सी बराबर तैंतीस सही एक बटे तीन प्रतिशत का लाभ और डी बराबर आपका तैंतीस सही एक बटे तीन प्रतिशत की हानि। तो क्या साथियों मैं ये प्रश्न नहीं करवाया हूँ? सीएम इसी तरीके का प्रश्न आपके पिछली कक्षाओं में हम आपसे डिस्कस करें, बहुत शानदार तरीके से, एक नहीं दो दो तरीके से सॉल्व कर सॉल्व करा के रखे हैं। तो देखिए कैसे सॉल्व होगा इस तरह के प्रश्न। कह रहा है कि एक दुकानदार 25 मीटर कपड़ा 20 रुपए में खरीदता है। कितना? 25 मीटर कपड़ा 20 रुपए में। 25 मीटर कपड़े का दाम, 25 मीटर कपड़ा का कास्ट प्राइस क्रय मूल्य कितना है? 20 रुपए। चूंकि जब 25 मीटर का 20 रुपए है तो एक मीटर का कितना हो जाएगा? एक मीटर का हो जाएगा आपका बीस बटे पच्चीस रुपये। ये क्या हो जाएगा आपका सीपी कास्ट प्राइस। चूंकि क्या फिर क्या दिया है, बीस रुपए में बेचता, सेल प्राइस क्या है, बीस मीटर कपड़ा पच्चीस में बेचता है। क्या है, बीस मीटर कपड़े का जो आपका सेल प्राइस, मतलब कहने का मतलब विक्रय मूल्य हो जाएगा कितना है, पच्चीस रुपए। इसलिए एक मीटर का कितना हो जाएगा, एक मीटर का सेल प्राइस पच्चीस बटे बीस रुपये। क्या हो जाएगा, पच्चीस बटे बीस रुपये। आपसे क्या पूछा है, आपसे लाभ पूछा है, लाभ है हानि प्रतिशत। तो आप देख रहे हैं लाभ होगा कि हानि होगा, तो देख रहे हैं कि यहाँ क्या होगा, ये ज़्यादा है, कास्ट प्राइस कम है, सेल प्राइस ज़्यादा है, तो क्या हो जाएगा आपका लाभ हो जाएगा। क्या हो जाएगा, लाभ हो जाएगा। तो लाभ प्रतिशत की बात करें, लाभ प्रतिशत बराबर क्या हो जाएगा, sale price minus cost price बटे कॉस्ट प्राइस इंटू हंड्रेड होता है लाभ प्रतिशत। तो सेल प्राइस आपका है पच्चीस बटे बीस माइनस क्या हो जाएगा, बीस बटे पच्चीस बटे क्या हो जाएगा, बीस बटे पच्चीस इंटू क्या आपका हो जाएगा, सौ हो जाएगा। सॉल्व कर लीजिए, छः सौ पच्चीस माइनस चार सौ बटे बीस इंटू पच्चीस इंटू में क्या हो जाए, बटे इंटू पच्चीस बटे क्या हो जाएगा, बीस हो जाएगा। पच्चीस बटे बीस इंटू क्या हो जाएगा आपका, सौ हो जाएगा। इसी को सॉल्व कर लेंगे, पच्चीस से पच्चीस गया, क्या हो जाएगा, एक सौ दो सौ पच्चीस दो सौ पच्चीस बटे क्या हो जाएगा चार सौ इंटू सौ, ओवरऑल क्या हो जाएगा आपका चार पंचे बीस, बचेगा चार छंग चौबीस, एक बटे चार प्रतिशत, छप्पन सही एक बटे चार प्रतिशत का क्या होता है साथियों लाभ होता है। क्या होता है छप्पन सही एक बटे चार परसेंट का लाभ। आपका ऑप्शन नंबर जो आपका बी हो जाएगा साथियों वो एकदम करेक्ट हो जाएगा। तो बहुत ही शानदार तरीके से मैंने पहले भी डिस्कस कर रखा है। एक तरीका और है जो कि जिसे हम ट्रिक के माध्यम से बताया था। अगर आप ट्रिक देखना चाहते हैं तो हमारी पिछली कक्षाओं को नियमित रूप से देखें, उसमें आपको मैं ट्रिक भी दिया हूँ। हालांकि मैं ट्रिक इसलिए नहीं बता रहा हूँ, हालांकि ट्रिक आप लोग भूल जाते हैं, हर कोई भूल जाता है, कितना ट्रिक याद रखोगे। तो आप लोग तरीका तरीकों पर जाइए, ट्रिक अपने आप बनेगी। पहले आप तरीका सीखिए कि कैसे इस तरह के प्रश्न को सॉल्व करते हैं। तो एक प्रश्न और लेते हैं, कह रहा कि एक मशीन को 1230 में बेचा गया जिससे कि विक्रेता को 18% की हानि हुई। यदि उसे छह सही एक बटे चार परसेंट का लाभ हो तो मशीन को किस मूल्य पर बेचा जाना चाहिए। आपके ऑप्शन है ए बराबर सोलह सौ, बी बराबर पंद्रह सौ तिरानवे दशमलव सात पाँच, सी बराबर पंद्रह सौ नब्बे और डी बराबर सोलह सौ पचास रुपये। तो बहुत ही शानदार प्रश्न है साथियों, बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है। आपके एग्जामिनेशन में इस तरह के प्रश्न अक्सर पूछे जाते हैं। आप चाहे सीजीएल में बैठेंगे, चाहे एसएससी में बैठेंगे, चाहे अपना रेलवे में बैठेंगे, चाहे स्टेट एग्जाम्स में बैठेंगे, जहाँ जहाँ भी बैठेंगे, जहाँ भी लाभ हानि से प्रश्न आते हैं वहाँ इस तरह के प्रश्न आपको ज़रूर देखने को, एक, एक से दो प्रश्न देखने को ज़रूर मिलता होगा। देखिए क्या एक मशीन को बारह सौ तीस रुपये में बेचा गया जिससे कि विक्रेता को अठारह परसेंट की हानि। अठारह परसेंट हानि से क्या तात्पर्य है साथियों? तो हमने आपसे बताया था कि अठारह प्रतिशत हानि से मतलब ये हुई कि वस्तु जो है स्वयं की कितनी सौ माइनस अठारह परसेंट पर बेची गई है, यानी कि वस्तु कितने पे बेची गई, सौ, सौ माइनस अठारह का कह सकते हैं, यानी कि बयासी परसेंट, यानी वस्तु स्वयं की बयासी परसेंट पर बेची गई है। कितने पे बेची गई है? स्वयं की बयासी परसेंट पर। कितना? तो सबसे पहले हम लोग क्रय मूल्य को मान लेते हैं। मान लेते हैं कि क्रय मूल्य एक्स है। क्या है? एक्स है। या तो आप इसे एक्स मान कर लगा सकते हैं या तो सौ परसेंट माना मान के लगा सकते हैं। तो हम लोग एक्स माने कि सौ परसेंट माने, तो सौ परसेंट मानने पे कैलकुलेशन क्या होती है आपकी आसान हो जाती है। क्या होती है? कैलकुलेशन आपकी आसान हो जाती है। तो मानते हैं जो आपका सीपी कितना है, सीपी को हम लोग मानते हैं सौ प्रतिशत। क्या मान लेते हैं? सौ प्रतिशत। कह रहा कि व्यक्ति अट्ठारह परसेंट की हानि हुई पंद्रह सौ तीस में बेचने पर, यानी व्यक्ति वस्तु जो बेची गई कितने परसेंट पर बेची गई? अट्ठासी परसेंट पर। क्या है? अट्ठासी परसेंट। तो अट्ठासी परसेंट बराबर क्या दिया है आपका? बारह सौ तीस दिया है। कितना दिया है? बारह सौ तीस दिया है। जब अट्ठासी परसेंट बराबर बारह सौ तीस दिया है तो आपका एक प्रतिशत बराबर क्या हो जाएगा? बारह सौ तीस बटे क्या हो जाएगा? अट्ठासी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बारह सौ तीस बटे अट्ठासी। यहाँ तक किसी को अट्ठासी नहीं बयासी हो जाएगा, क्योंकि अठारह परसेंट का क्या हो रहा है उसे, अठारह परसेंट की उसे हानि हो रही है तो एट्टी टू हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एट्टी टू हो जाएगा। यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं। अब कह रहा कि जब वस्तु को साढ़े छः सही एक बटे चार परसेंट, छः चौको चौबीस एक पच्चीस बटे चार परसेंट लाभ पर बेचा जाए तो मशीन को किस मूल्य पर बेचा जाएगा। तो एक चीज़ आप ध्यान दीजिए, क्या ध्यान देंगे कि छः सही एक बटे चार प्रतिशत लाभ का मतलब क्या हुआ कि वस्तु जो है स्वयं की, स्वयं की सौ प्लस से छः सही एक बटे चार परसेंट पर बेची गई, सौ प्लस यानी कि इसका तो वस्तु का अगर छः सही एक बटे चार प्रतिशत पर क्या हो जाएगा, सेल प्राइस क्या होगा, सेल प्राइस क्या होगा, सौ प्रतिशत वस्तु का क्रय मूल्य है प्लस उसे उतना लाभ हो रहा है, क्या अच्छा सही एक बटे चार प्रतिशत, यहाँ तक किसी कोई दिक्कत नहीं। तो सौ प्लस पच्चीस बटे चार प्रतिशत, ओवरऑल बात करेंगे चार सौ पच्चीस बटे क्या हो जाएगा, चार सौ पच्चीस बटे चार प्रतिशत, क्या हो जाएगा, चार सौ पच्चीस बटे चार प्रतिशत। यहाँ तक क्या होगा, ये आपका सेल प्राइस हो गया, यहाँ तक किसी की कोई दिक्कत नहीं। एक परसेंट बराबर दिया है बारह सौ तीस बटे बयासी, तो चार सौ पच्चीस दशमलव चार परसेंट बराबर कितना हो जाएगा साथियों, क्या हो जाएगा, चार सौ पच्चीस बराबर चार सौ क्या दिया है, एक बराबर, चूँकि एक बराबर दिया है बारह सौ, एक प्रतिशत बराबर दिया है बारह बारह सौ तीस बटे बयासी, तो आपका हो जाएगा चार सौ पच्चीस सही चार प्रतिशत बराबर क्या हो जाएगा, बारह सौ तीस बटे बयासी इंटू क्या हो जाएगा, चार सौ पच्चीस बटे चार हो जाएगा, क्या चार सौ पच्चीस बटे चार। इसी को सॉल्व करेंगे आराम से, देखिए किससे कटेगा, चार चार से जाएगा, ये चार से नहीं जाएगा, दो से काटते हैं, दो चौको आठ, दो एक कम दो, दो छंग बारह, उसके बाद बचेगा दो एक कम दो, दो पाँच दस, छः सौ पंद्रह। देखिए ये कितने से कटेगा, इकतालीस एक कम इकतालीस बचेगा कितना, दो सौ पाँच बार जाएगा, कितना बचेगा? इकतालीस एक कम इकतालीस, उसके बाद कितना बचेगा आपका, बचेगा बीस, दो सौ पाँच, चार पंचे बीस, यानी कि पंद्रह बार जाएगा, कितना? पंद्रह एक कम पंद्रह, पंद्रह चौको साठ, एक पंद्रह बार गए, ये बड़ा कितना चार, तो इसके बाद गुणा करेंगे पंद्रह पच्चीस पचहत्तर, पंद्रह दूना तीस, सात सैंतीस, पंद्रह चौको साठ, तीन तिरसठ बटे आपका हो जाएगा चार, और सॉल्व करेंगे कितना निकल जाएगा, चार एक कम चार बचेगा दो तेईस, चार पंजे चार पंजे बीस बचेगा तीन सैंतीस, चार नवाई छत्तीस बचेगा पंद्रह, चार तिहाई बारह, चार सत्तर अट्ठाईस, चार यानी कि पंद्रह सौ तिरानवे दशमलव सात पाँच रुपये। क्या है, पंद्रह सौ तिरानवे दशमलव सात रुपये आपका वस्तु का जो हो जाएगा सेल प्राइस हो जाएगा। क्या सेल प्राइस हो जाएगा, तो बहुत ही शानदार। इसको एक लाइन में करने का तरीका क्या था, बयासी परसेंट बराबर बारह सौ तीस, तो आपका चार सौ पच्चीस बटे चार परसेंट बराबर कितना हो जाएगा, इतना डायरेक्ट करना था, इतना बता करने की ज़रूरत नहीं थी। लेकिन ये चीज़ें आपको तब आएंगी जब आप बहुत सारी प्रैक्टिस कर लेंगे। बहुत सारी प्रैक्टिस कर लेंगे तो आपके दिमाग में ही चलेगी कि इतना बराबर इतना, तो इतना बराबर इतना, इतना लंबा करने की आपको ज़रूरत नहीं है। ऑप्शन नंबर बी जो हो जाएगा एकदम करेक्ट हो जाएगा। तो चलें फिर अगले प्रश्न की तरफ, देखते हैं ये आपके साथ कैसे खेलेगा। एक दुकानदार अपनी वस्तुओं का क्रय मूल्य 20 प्रतिशत ज़्यादा अंकित करता है और अंकित मूल्य पर 10 प्रतिशत की छूट देता है, तो लाभ प्रतिशत बताइए। आपके ऑप्शन हैं ए बराबर आठ परसेंट, बी बराबर दस परसेंट, सी बराबर बारह परसेंट और डी बराबर इनमें से कोई नहीं। तो बहुत शानदार तरीके से हमने आपको करवाया था साथियों, ध्यान दीजिए, पिछली कक्षाओं में नहीं देखे हैं तो जाके पीछे पिछली वीडियो को आप देख सकते हैं, जिससे कि ये चीज़ें आपको और ज़्यादा क्लियर हो जाएगी। क्या और ज़्यादा क्लियर हो जाएगी।
तो देखिए हमने क्या बताया था, कह रहा है दुकानदार अपनी क्रय मूल्य बीस प्रतिशत। सबसे पहले हम क्रय मूल्य ही मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं? क्रय मूल्य। सबसे आसान तरीका है क्रय मूल्य। क्रय मूल्य को कितना मान लिया हम लोग? सौ मान लिया। क्या मान लिया? क्रय मूल्य को सौ इकाई माने, सौ यूनिट माने हैं, माने सौ प्रतिशत मान लेते हैं, सौ यूनिट का क्रय मूल्य सौ प्रतिशत। कह रहा है कि वस्तु को जो अंकित मूल्य है बीस परसेंट ज़्यादा अंकित करता है, क्या हो जाएगा? बीस प्रतिशत ज़्यादा तो क्या हो जाएगा आपका? एक सौ बीस प्रतिशत क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा अंकित मूल्य। अंकित मूल्य क्या हो गया आपका? एक सौ बीस परसेंट हो गया। उसके बाद कह रहा है कि उस पर दस परसेंट की छूट देता है। कितना छूट देता है? दस परसेंट की छूट, यानी कि माइनस दस परसेंट। दस परसेंट की जब छूट देगा तो एक सौ बीस का नब्बे परसेंट क्या हो जाएगा? क्या हो जाएगा? दस परसेंट छूट देगा तो इसका नब्बे परसेंट बचेगा, तो एक सौ बीस का नब्बे परसेंट शेष बचेगा। तो ज़ीरो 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 बारह नौ एक सौ आठ, यानी कि एक सौ आठ प्रतिशत क्या होगा? एक सौ आठ प्रतिशत आपका क्या बचेगा? शेष बचेगा। क्या बचेगा? शेष बचेगा। कह रहा लाभ क्या होगा? लाभ भैया सौ परसेंट क्रय मूल्य है, एक सौ आठ पर, एक सौ आठ परसेंट पे बेच रहा है, तो लाभ क्या हो जाएगा आपका? लाभ हो जाएगा एक सौ आठ माइनस सौ बराबर क्या हो जाएगा? आठ प्रतिशत, यानी कि आठ प्रतिशत का उसे लाभ होता। बहुत सिंपल सिंपल सवाल था, सिंपल तरीके से हमने सॉल्व कर दिया। आठ परसेंट इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो ये हो जाएगा आपका एकदम करेक्ट हो जाएगा। तो इसी तरह का एक प्रश्न शानदार सवाल है, कह रहा है कि यदि पंद्रह वस्तुओं का क्रय मूल्य बारह वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है भैया, तो लाभ प्रतिशत ज्ञात करो। क्या करना था इसमें? कुछ नहीं करना है भाई। ऑप्शन है आपके ए बराबर पच्चीस परसेंट, बी बराबर पाँच परसेंट, सी बराबर बीस परसेंट और डी बराबर इसे ज्ञात नहीं किया जा सकता। हालाँकि आप इस पर टिक मत मार दीजिएगा कि ज्ञात नहीं किया जा सकता। बच्चे ऐसा ही करते हैं, जब नहीं आता रहता है तो सॉरी सर मुझे नहीं आता है, तो डायरेक्ट ज्ञात नहीं किया जा सकता। लेकिन ऐसा नहीं है, इसमें कुछ नहीं करना था। कास्ट सीपी और एसपी का आप लोग अनुपात निकालेंगे, उसे यूनिट में मान के आप लोग हल कर देंगे, तो आराम से आपका आंसर आ जाएगा। तो देखिए कैसे होगा, कह रहा है कि पंद्रह वस्तुओं का क्रय मूल्य, पंद्रह वस्तु वस्तु का सीपी बराबर बारह वस्तुओं का एसपी, क्या हो जाएगा? बारह वस्तु का सेल प्राइस क्या हो गया? बारह वस्तु का सेल प्राइस, तो सीपी अपान सेल प्राइस बराबर हो जाएगा बारह अनुपात पंद्रह, यानी कि वस्तु बारह अगर यूनिट में खरीदा है तो पंद्रह यूनिट में बेचा है, लाभ कितना हो जाए? तीन लाभ। कितना हो जाएगा? तीन का लाभ। तो लाभ प्रतिशत बराबर क्या हो जाएगा आपका? लाभ प्रतिशत बराबर क्या हो जाएगा? तीन का लाभ हो रहा है कितने पे? बारह पे, बराबर हो जाएगा सौ, तीन चौको बारह, यानी कि पच्चीस परसेंट लाभ। कितना हो जाएगा? पच्चीस परसेंट लाभ। आपका ऑप्शन नंबर जो हो जाएगा ए एकदम करेक्ट हो जाएगा, पच्चीस परसेंट का उसे लाभ होगा। तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ साथियों ये चीज़ें आपको आसानी से समझ में आई होंगी। तो आज के सेशन का अंतिम प्रश्न बहुत शानदार प्रश्न है, आप लोग इसे शानदार तरीके से हल करने का प्रयास करिएगा। एक दुकानदार दुकानदार अपनी वस्तुओं पर क्रय से बीस प्रतिशत ज़्यादा अंकित करता है, यदि वह उसे क्रय से 20 परसेंट ज़्यादा अंकित कर, यदि वह उसे 312 के बिल पर इकतीस दशमलव दो जीरो की छूट देता है तो लाभ प्रतिशत ज्ञात करो। आपके ऑप्शन है ए बराबर आठ प्रतिशत, बी बराबर दो परसेंट, सी बराबर पाँच परसेंट और डी बराबर नौ परसेंट। सेम आठवें नंबर की सवाल जो अभी हमने हल किया था उसी तरीके से, बस क्या किया थोड़ा सा इसमें थोड़ा सी लैंग्वेज को चेंज कर दिया। वो कहाँ चेंज किया मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आप समझदार होंगे तो आप उसे कर लेंगे, क्या वो आप उसे कर जाएंगे। देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है कि वस्तु का क्रय मूल्य बीस परसेंट ज़्यादा अंकित करता है यदि वह तीन सौ बारह के बिल पर इकतीस दशमलव दो परसेंट की छूट दिया देता है। यानी कि यहाँ पे करना क्या था, छूट को आपको परसेंटेज में ना देकर संख्यात्मक रूप में छूट को दे दिया है। अब बस आपको करना क्या है, इसे आप प्रतिशत में बदल लीजिए, बात ही खत्म, प्रतिशत में आ जाएगा, काम आपका खत्म हो जाएगा। क्या दिया, छूट क्या दिया है, इकतीस दशमलव दो जीरो की दे रहा है, कितने पे दे रहा है, इकतीस दशमलव दो जीरो कितने पे दे रहा है, तीन सौ बारह पे छूट दे रहा है। इंटू में सौ कर देंगे, आपका छूट प्रतिशत निकल जाएगा। तीन सौ बारह इकतीस दशमलव दो, ये बचे जाएगा कितने में, ये दस बार जाएगा, यानी कि दस प्रतिशत क्या है छूट आपकी दस परसेंट होगी, बस खत्म कहानी आपका। हाँ सीपी आपका मान लेते हैं सौ प्रतिशत, क्या मान लेते हैं सौ प्रतिशत सीपी मान लेते हैं। कह रहा है कि बीस परसेंट बढ़ा के लिखता है, बीस परसेंट बढ़ा देता है तो आपका एक सौ बीस परसेंट या क्या हो जाएगा, आपका अंकित मूल्य हो जाएगा। यहाँ से हुआ यहाँ तक कोई स, कोई दिक्कत नहीं, अंकित मूल्य हो गया। कह रहा है कि दस परसेंट की छूट दे रहा है, माइनस दस परसेंट क्या दे रहा है, छूट दे रहा है। जब दस परसेंट की छूट देंगे तो आपका क्या हो जाएगा, ये बचेगा एक सौ आठ प्रतिशत, क्या हो जाएगा एक सौ आठ प्रतिशत। ये आपका क्या हो जाएगा सेल प्राइस, ये हो जाएगा सेल प्राइस। तो उसे लाभ कितना हो जाएगा, अगर लाभ की बात करें तो हो जाएगा आपका एक सौ आठ प्रतिशत पर बेच रहा है, माइनस सौ प्रतिशत, यानी कि सौ सेल प्राइस माइनस यानी कि आठ प्रतिशत का लाभ क्या हो जाएगा, उसे आठ परसेंट का लाभ हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो आपका ए हो जाएगा साथियों, एकदम करेक्ट हो जाएगा। तो आज के रहे ये टॉप टेन क्वेश्चंस जो कि हमने बहुत जगह से खोज के निकाला है। तो आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि ये क्लास आपको कैसी लगी, ये या ये जो कंटेंट है आपके लिए कितना इम्पॉर्टेंट है। तो उम्मीद करता हूँ आप सही अच्छे से अच्छे से रहेंगे और अपने माँ बाप के सपनों के साथ साथ अपने समाज को, समाज के सपनों के भी पूरा करने का पूरा पूरा प्रयास करेंगे। तो thank you साथियों।